सर्दियों में गर्मा गर्म गोभी के परांठों पे घर का बना वाइट बटर मिल जाए तो कहने ही क्या मज़ा ही आ जाएगा और क्या चाहिए ज़िंदगी में। तो चलिए बनाते हैं बढ़िया से गर्मा गर्म गोभी के परांठे। तो बस गोभी ले लेंगे, फूल गोभी, उसके मोटे मोटे फ्लॉरेट्स हम काट लेंगे और उसको अच्छे से धोकर सूखने के लिए छोड़ देंगे। जब तक ये निचोड़ रहे हैं तब तक हम अपना डो प्रिपेयर कर लेंगे। रिक्वायर्ड क्वांटिटी ले लेंगे आटे की और उसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम एक डो प्रिपेयर कर लेंगे। यहाँ पर ध्यान रखने लायक बात यह है कि हमें डो उतना पतला प्रिपेयर करना है जितना हम हैंडल कर सकें। That means जो हमारी स्टफिंग होती है ना, अगर हम स्टफ्ड परांठे बनाते हैं तो उसमें हम जितना पतला डो प्रिपेयर करेंगे ना, जितना हम हैंडल कर सकते हैं उतना ही बढ़िया रहता है, उतने ही बढ़िया स्टफ्ड परांठे बनते हैं और स्टफिंग बाहर नहीं निकलती है। तो ये हमारा डो प्रिपेयर हो गया है। हम इसको एक अलग बर्तन में रख देंगे क्योंकि इसी बर्तन में हम फिर ग्रेटेड गोभी प्रिपेयर करेंगे। फालतू के बर्तन क्यों करने हैं, है ना। तो हमने यहाँ पर ग्रेटर लिया है, मोटी साइड और बहुत पतली साइड से हम ग्रेट नहीं करेंगे। जो मीडियम साइड होती है ना, हम वहाँ से ग्रेट करेंगे क्योंकि मोटी के कारण ना, मोटी साइड से करेंगे तो स्टफिंग अच्छी नहीं होगी और बहुत बारीक वाली साइड से करेंगे ना तो उसका गोभी का बिल्कुल टेस्ट नहीं आता है। तो हम मीडियम साइड से ग्रेट करेंगे। आप चाहें तो चॉपर में भी ग्रेट कर सकते हैं, चॉप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे चॉपर में ही की है। ध्यान रखिएगा बहुत मोटी या बहुत बारीक नहीं करनी है, मीडियम रखनी है इसको। आप चाहें तो अगर आपके पास फूड प्रोसेसर है तो आप उसमें भी इसको ग्रेट कर सकते हैं या चॉप कर सकते हैं। हम इसमें एक छोटा टुकड़ा अदरक का कस के डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और मोटी मोटी अदरक भी मुंह में नहीं आती है। अब हम इसके अंदर मसाले डालेंगे। मैंने यहाँ पे दो चम्मच साबुत धनिया को ना दरदरा पीस कर डाला है, पौना छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर अजवाइन डाली है और पौना छोटा चम्मच साबुत सौंफ। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। सबको अच्छे से कर देंगे मिक्स। अगर आप चाहें तो इसके अंदर हरी मिर्च डाल सकते हैं। मैंने यहाँ हरी मिर्च डाली है, लाल मिर्च का यूज़ नहीं किया है। आप चाहें तो दोनों भी डाल सकते हैं। अच्छे से इस मिक्सचर को मिक्स कर देंगे। थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी सी ना गुठलियाँ आ सकती हैं गोभी की, अगर वो आती हैं तो आप उसको वहीं पे हाथ से तोड़ के मिक्स कर सकते हैं। ये हमने मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर दिया है और उसको हम कर देंगे एक साइड पर। अब हम यहाँ पर एक लोई लेंगे, मतलब आटे की एक थोड़ी सी छोटी सी पेड़ी लेंगे और उसको गोल गोल घुमाकर अच्छे से उसको बेलना शुरू कर देंगे। ध्यान रखिएगा बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाना है, बेलना है, क्योंकि हमें परांठे पतले पतले करारे करारे बनाने हैं। तो मैंने यहाँ पे पतला सा आटा जो है उसको बेल लिया है और थोड़ी सी स्टफिंग निकाल के, मिक्सचर को निकाल के अलग से उसमें अब हम यहाँ पर सॉल्ट डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैंने पहले यहाँ पे पूरी गोभी में सॉल्ट नहीं ऐड किया है क्योंकि उससे ना गोभी जो है पानी छोड़ देती है और वो परांठा बनाने में हमें प्रॉब्लम आती। आप चाहें तो ना आटे में भी नमक मिर्च ऐड कर सकते हैं और फिर डो बना सकते हैं, लेकिन फ्रैंकली स्पीकिंग उससे ना मुझे मुझे उसमें बहुत अच्छा टेस्ट नहीं आता क्योंकि उसमें ना बॉयल्ड गोभी का टेस्ट आता है। आप दोनों तरीके से ट्राई करके देख सकते हैं, जो पसंद आए वो अपनाइए। फिर इसको मिक्सचर को हम भर के एक पोटली सी बना लेंगे और एक्स्ट्रा आटा जो है निकाल देंगे। चारों तरफ से इसको अच्छे से दबाएंगे ताकि ना जो मिक्सचर है वो इवनली स्प्रेड हो जाए और उसको हल्के हल्के हाथों से दबाकर हल्के हल्के हाथों से ही बेलेंगे हम यहाँ पर।
ट्राई कीजिएगा, आप इसको उठाएं नहीं, बस हाथों हथेली से घुमा घुमा कर अच्छे से बेल लें। इससे क्या होगा, आपका परांठा जो रोटी है वो टूटेगी नहीं। बस अब क्या करना है, सूखा आटा लगा लगा के थोड़ा थोड़ा परांठा का इसको अच्छे से बेल लेना है और हम इसको तवे पर सेक लेंगे। तवे पे सेकने के लिए भी ना इसको ना आप हाथों से ऐसे मत उठाइएगा, इसको चकले को उल्टा करके उठाइएगा। मेरा कैमरा वहाँ नहीं जा रहा था तो मैंने यहाँ पर आपको दिखाने के लिए ऐसे यहाँ पर उठाया है, आप चाहें तो वहीं पर उठा सकते हैं। बस। और ये अच्छा तवा साफ़ करने का भी क्या तरीका, क्या क्यों किया है मैंने, इसे क्या था सूखा आटा ना परांठे पे चिपक जाता है घी के साथ या तेल के साथ, तो ना लास्ट में वो थोड़ा सा ना कड़वाहट देता है। तो आप टाइम पे टाइम टू टाइम अगर आपको तवे पे सूखा आटा दिख रहा है तो आप साफ़ करते रहिए, उससे आपका टेस्ट ना परांठे का टेस्ट बिल्कुल भी कड़वा नहीं होगा। और आपका ये ना तेल लगा के, घी या तेल लगा के आप अलट पलट करके सेक दीजिए करारा सा। आप चाहें तो इसकी रोटी भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक पहला परांठा बनाया है, दूसरी रोटी बना दी है। इसको इस तरीके से तवे पे सेक दीजिए, आपका बढ़िया सा gobhi का परांठा और रोटी दोनों बनकर तैयार है। चाहे तो इसको चटनी, अचार और बटर के साथ सर्व कर सकते हैं गर्मा गर्म। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, रेसिपी पसंद आई है तो please like and share this video and don't forget to subscribe to my channel. Thank you. Enjoy your gobhi ke paranthas.